हेलो दोस्तों नमस्तकार आप सब को देसितर का किचन में स्वागत है दोस्तों यह आउला है आउला के हम बहुत अच्छा रिष्पी मलाने जा रहे हैं देखने में जीतेना खुबशूरत है उतना ही खाने में भी टेस्टी होगा बहुत अच्छा रेश्पी बनाएंगे तो आप लोग मेरे साथ बने रहिए आवले को सबसे पहले हम क्या करेंगे एक काटा वाला चम्मस से थोड़ा थोड़ा दो तीन जगा इसको हूल करेंगे सारे आवले को हम होल कर लिये हैं अब चलते हैं कीचेन की वर सबसे पहले पानी डालेंगे यह चुना है पिला चुना इसको पानी में मिला देंगे हम अब इस ही में यावला जो हम रखे हैं छेदा करके इसको डूबने लाइग हम पांच से छे घंटा के लिए इसको ढखके रखेंगे चुना में डूबाने से फायदा है यह होगा इसका जितना भी कसापन है सब दूर हो जाएगा अभी से देखिए इसका कलर चेंज होने लगा देखिए दोस्तों पांच शे घंटा फूलाने के बाद इसका कलर चेंज हो गया है हालका लाइट कलर न हो गया है दूद में आदे घंटे के लिए रखेंगे इसका एक्स्टा पानी जो भी है हम सुख जाएगा सीर्फिस का एक्स्ट्रा पानी सुखा लेना हो इसका एक्ष्टा पानी जोगी था सूख गिया है अब इसको हम चल रहे हैं बनाने इसमें एक पानी डाल रहे हैं पानी गरम हो गया है इसमें गुड को अच्छे से हम मिला देंगे आवला मेरा 1 kg है तो गुड भी हम उतना ही डाल रहे हैं 1 kg दोस्तों हम आवले का मुरब्बा मनाने जा रहे हैं जिसमें एक कप पानी डाले थे और एक केजी गुड है और एक केजी आवला है तीनों का का मिनेशन जानना ज़रूबी है कितना में क्या पढ़ना चाहिए इसले हम गुड को अच्छा सभी पकाएंगे कि मेरा उबल रहा है वाइल हो रहा है इसको उपर से हम इसका जितना फेरन है इसको हम निकाल देंगे इसको चान के अच्छा से निकाल देंगे इस आवले को डालेंगे और इसके साथ में बहुत अच्छा से इसको फूप करना है थोड़ा टाइम लगेगा इस गूड़ को तब तक पकाएंगे जब तक ये गाढ़ा नरो जाए गाड़े होने तक इसको फूप करते रहना है थोड़ा सा इलाजी पावडर डाल दे रहा है इससे पेस्ट पहुत अच्छा होगा फूड जो ए एक घंटा हम कुप किये हैं एक घंटा के बाद ट्यार हो गया है इसमें थोड़ा सा socially मिर्ट जालने से इसको अबढ़ जाएगा थोड़ा सा म काला नमक डालेंगे थोड़ा सा जाएगा थेश क्रम उभर जाएगा दोस्तों देखिए हमारा लजजीज मुरब्बा बनकर तयार हो गया और सिहत के लिए इतना फायदेमंद है आपका आपका रोस्ती भी बढ़ाएगा बाल जड़ने से रुकेगा पेट ठंडा रहेगा पेट साप रहेगा बहुत ज़्यादा फायदेमंद है इसलिए आपका मुरब्बा खाई मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें अगर चैनल पर नहीं है तो सब्सक्राइब करें फिर मिलेंगे अगले वीडियो में तब ते के लिए धन्यवाद